अस्सलाम वालेकुम। KP Human Development की जानिब से डॉक्टर होमी भाभा स्कूल नंबर 105 जमात दो सातवां सबक है जग और मकान। जगमग यानी बच्चों कुछ अनोखा, कुछ नया। अब यहाँ हम आज लीमू पानी बनाने का मज़ा लेंगे। आपको उसमें क्या चाहिए? आधा लीमू, एक चम्मच नमक, एक चम्मच शक्कर, एक गिलास पानी। ठीक है। अब ये एक गिलास पानी में हम आधे लीमू के कितने कतरे अंदर ऐड करेंगे, यानी कि उसमें डालेंगे। फिर जो नमक है वो उसमें गिलास में छिड़क देंगे और एक चम्मच जो शक्कर है वो डाल देंगे। ठीक है। और अच्छे से गिलास में जो नींबू शक्कर का पानी है उसे हिला लेंगे। अब बच्चों आपको अंदाज़ा लगाना है, क्या लगाना है? अंदाज़ा। आधा लीमू आपने जो निचोड़ा है गिलास में, यानी कि उसका रस निकाला है, तो आधे लीमू के आपको कितने कतरे मिलेंगे वो यहाँ लिखना है, ध्यान से करना है बच्चों। फिर एक पूरे लीमू के कितने कतरे मिलेंगे वो यहाँ लिखना है। ठीक है। और एक चमचा भरने के लिए नींबू के कितने कतरे चाहिए। ठीक है। ये आपको घर पर अच्छे से बच्चों करना है और मुझे लिख के उसका फ़ोटो सेंड करना है। अब यहाँ है कि गिलास नींबू पानी बनाने के लिए छः गिलास, ठीक है। तो बच्चों छः गिलास पानी बनाने के लिए हमको कितने लीमू की ज़रूरत होगी? तो पीछे हमने देखा कि एक गिलास नींबू में एक नींबू चाहिए। एक गिलास नींबू पानी बनाने के लिए एक नींबू चाहिए। तो छः गिलास बनाने के लिए कितने नींबू चाहिए होंगे बच्चों? छः। अब एक एक गिलास बनाने में एक चम्मच शक्कर की ज़रूरत है, तो यहाँ छः गिलास बनाने के लिए कितने चम चम्मच शक्कर की ज़रूरत होगी? तो छः आएगा। ठीक है बच्चों, ये आपको ध्यान से करना है। ठीक है। अब यहाँ देखो बच्चों कि गांव में एक मेला भरा है जहाँ लीमू पानी की दुकान है। ठीक है। और गांव में ये जो तस्वीर दिखाई देती है, मेला भरा हुआ है। ठीक है।
अब ये दुकानदार ने क्या किया है, इस मेले में एक बाल्टी भर के नींबू पानी बनाया है, ठीक है। और उन्होंने गिलास के दो मुख्तलिफ साइज़ इस्तेमाल किए हैं। साइज़ यानी कि वो छोटा बड़ा है, है ना बच्चों। तो छोटा गिलास कितने का है? पाँच रुपये का, ठीक है। और बड़ा गिलास दस रुपये का। समझ गए बच्चों? नींबू पानी ठंडा ठंडा कूल कूल होता है, ठीक है। अब उनने उन्नीस एक जग ले लिया, उन्नीस ने एक जग ले लिया। क्या आप समझते हैं कि ये एक बाल्टी के मुकाबले जग से कितने गिलास शरबत ज़्यादा आसानी से डाला जा सकता है? देखो बच्चों, एक बाल्टी शरबत बनाया है, ठीक है, उन्होंने नींबू पानी। अब बाल्टी से तो हम गिलास भर नहीं सकते बच्चों, क्योंकि मेले में काफ़ी लोग होते हैं। तो उन्होंने क्या किया, जग लिया और जग से गिलास में शरबत आसानी से भरने लगे, ठीक है। अब नाजिम ने देखा कि दो बड़े गिलासों से एक जग भरा जाता है। बच्चों, जो बड़ा गिलास है उससे एक जग भरा जाता है, ठीक है। तो शबनम ने एक जग भरकर नींबू पानी खरीदना चाहती है, तो उसको उसके लिए कितने पैसे देने होंगे? बच्चों, बड़ा गिलास कितने रुपए का है? दस रुपए का है, है ना। अब दो बड़े गिलास भरकर एक जग होता है, तो शबनम को कितने देने हैं? बीस रुपये देने। समझ में आ गए? अब चित्रा ने देखा कि दो छोटे गिलासों से एक बड़ा गिलास भरा जाता है। अब दो छोटे गिलास, तो छोटे गिलास का कितने रुपये का दाम है? पाँच। तो उसको कितने लेने हैं? दो छोटे गिलास से एक बड़ा गिलास, तो वो कितने ले देगी? दस रुपये, ठीक है बच्चों। और जग भरने के लिए कितने गिलास, छोटे गिलास नींबू पानी चाहिए? सोचिए बच्चों, ठीक है। अब आपको ये अच्छे से सोच समझ के अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं।